Lesson number 3, exercise 3.1, question number 3 को सॉल्व करेंगे। ये देखें, इसका क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट नंबर 2 है। Use differentials to approximate the value of, ये पार्ट नंबर 2 है, 31 की पावर 1 ओवर 5। अच्छा, ये बेसिकली 1 ओवर 5 जो है फिफ्थ रूट है, तो हमने 31 के आसपास कोई ऐसा नंबर तलाश करना है जो परफेक्ट फिफ्थ रूट हो, वो नंबर है 32। अब सिचुएशन ये है कि अगर 2 की पावर 5 ली जाए तो आता है 32, लेकिन 32 का फिफ्थ रूट लिया जाए तो जाहिर सी बात है क्या आंसर आएगा, 2 आएगा। तो ये बात तो हम जानते हैं, सिंस 2 की पावर 5 is equal to 32, this implies 32 का अगर फिफ्थ रूट लिया जाए तो ये आंसर क्या आएगा, 2 आएगा। 32 is the perfect fifth root, 32 is perfect fifth root. Now 31 power 1 over 5 को लिखा जा सकता है 32 माइनस 1 की पावर 1 ओवर 5। अब अगर मैं इसको यूं तरह से लिखना चाहूं 32, अच्छा अब इस तरह से ये होगा जैसे ये है, ये देखें 1 ओवर 5 है, तो इसको भी ज़रा क्लियर लिखना चाहिए 1 ओवर 5। तो ये बेसिकली हो गया आपका x और ये हो गया आपका डेल्टा x। तो यहाँ पर x जो है वो होगा 32, जो डेल्टा x है वो होगा माइनस वन। ये सिंपल है। अच्छा, अब इस तरह के सवालों में हमने एक फंक्शन को डिज़ाइन करना होता है, हम एक फंक्शन को डिफाइन करेंगे। इसको देखते हुए ये देखें 32 है, तो मैं लेट करूंगा, let f of x x की पावर वन ओवर फाइव करेंगे। तो इसका मतलब ये होगा कि f of x plus delta x ये आ जाएगा x plus delta x power one over five. अच्छा, जो फार्मूला मैं अप्लाई करूंगा इसके अंदर वो ये होगा, फार्मूला इस तरह होगा, f of is approximately equal to f of x plus f dash of x dx। ये फार्मूला बहरहाल आपने माइंड में रखना होगा। ये फार्मूला है जो हम अप्लाई करेंगे और हमारे पास क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ना हो अच्छा, इसके अंदर पुट कर दें तो x plus delta x power one over five is approximately equal to x power one over five plus one over five x power four over five और साथ में यहाँ कर देंगे डी एक्स। अच्छा, इसकी रीज़न क्या है, ये कैसे आया? Because d by d x of x power one over five, power rule लगा दें, one over five x power one over five minus one आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि d by d x of x power one over five ये आएगा one over five x power minus four over five. तो यहाँ पर नीचे लेके जाएंगे तो ये प्लस फोर ओवर फाइव हो जाएगी एक्स की पावर। अच्छा, अब सिचुएशन ये है कि वैल्यूज पुट कर दें, थर्टी टू माइनस वन आ जाएगा, पावर है वन ओवर फाइव, इधर आएगा थर्टी टू की power one over five plus one over five thirty two की पावर फोर ओवर फाइव और यहाँ पर डी एक्स की value because on putting x is equal to 32, delta x equal to minus 1, delta x put करेंगे माइनस वन और सिंपल है ये। दिस इम्प्लाइज 31 की पावर 1 ओवर 5 इज इक्वल टू, ये तो 2 आ जाएगा, प्लस 1 ओवर 5। अच्छा, ये देख लेते हैं कि ये क्या बनना चाहिए। देखिए 32 होता है 2 की पावर 5, तो 2 की पावर 5 ऊपर पावर है 4 ओवर 5 और साथ में है माइनस वन, तो ये 5 और ये 5 तो कट गया, तो ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल आ जाएगा 2 माइनस 1 ओवर, अच्छा 2 की पावर 4 होती है इंटू ये 16 हो जाएगा। 31 पावर 1 over 5 is approximately equal to 2 minus 1 over 80। तो 31 की पावर 1 over 5 is approximately equal to 2 minus 1 divide by 80 आ जाएगा। तो ये बन रहा है 1.9875, जब सिंप्लीफाई करेंगे तो। अच्छा, ये तो हमारे पास आंसर आ गया बाय यूजिंग डिफरेंशियल्स। नाउ अगर फिफ्थ रूट लिया जाए 31 का कैलकुलेटर से, तो फिर एग्जैक्टली आंसर क्या आना चाहिए। मैं यहाँ लेता हूँ फिफ्थ रूट 31, तो इस तरह का आंसर आ रहा है 1.987340 755। तो आप देख रहे हैं कि जो हमने आंसर निकाला अप्रॉक्सीमेट वो उसके क्लोज ही है। तो जो हमारा आंसर है वो बिल्कुल ठीक है। कैलकुलेटर से हमने इसकी क्रॉस वेरिफिकेशन भी कर ली कि 31 का जो फिफ्थ रूट है वो ये उसके अप्रॉक्सीमेटली इक्वल है। लेकिन वो जो मेथड हमने शो किया है वो, वो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है। एग्ज़ाम में अगर क्वेश्चन आता है तो आपने वो जो मेथड है पूरा डिफरेंशियल वाला वही फॉलो करना होगा। अच्छा, अब एक और सवाल है हमारे पास, use differential to approximate the value of cos 29 degree.
अच्छा, कुछ हमारे पास वेल नोन एंगल्स होते हैं, जैसे ज़ीरो डिग्री है, थर्टी डिग्री है, फोर्टी फाइव डिग्री है, सिक्सटी डिग्री है, नाइन्टी डिग्री है, वन एटी डिग्री है, टू सेवेंटी डिग्री है, थ्री सिक्सटी डिग्री है। ये जो एंगल्स हैं ये वेल नोन एंगल्स हैं। तो हमने ये देखना है कि ट्वेंटी नाइन डिग्री के करीब करीब कौन सा वेल नोन एंगल है, तो वो ऑब्वियसली थर्टी डिग्री है, लिहाजा हमने इसको थर्टी वाली फॉर्म में ही हल करना होगा। तो बड़ा सिंपल इसका सोल्यूशन है। मैं सबसे पहले ये करूँगा कि ट्वेंटी नाइन डिग्री को लिखूँगा थर्टी डिग्री माइनस वन डिग्री। इसका मतलब ये हुआ कि थर्टी डिग्री और इसमें मैं माइनस वन डिग्री को ऐड कर रहा हूँ। अब सिचुएशन ये है कि मैं डिफाइन करूँगा function let f of x cos x, तो यहाँ से f of x plus delta x क्या आ जाएगा, cos of x plus delta x आ जाएगा। एंड अच्छा एफ डैश ऑफ एक्स क्या आएगा, माइनस साइन एक्स आ जाएगा। ये तो हो गई पहली बात। अब जो दूसरी बात है वो क्या है, वो ये है सिंस थर्टी डिग्री ये होता है रेडियन में पाई ओवर सिक्स होता है, और जो वन डिग्री होता है ये पाई ओवर वन एटी होता है, और माइनस वन डिग्री क्या होगा फिर, माइनस पाई ओवर वन एटी हो जाएगा, क्योंकि पाई रेडियन होता है वन एटी डिग्री, तो वन डिग्री हो जाएगा पाई ओवर वन एटी। ये पहली बात है। अच्छा, अभी सिचुएशन ये है कि इसको डिग्री के बजाय मैं रेडियन में क्यों लेकर गया, क्योंकि कैलकुलस के अंदर जब भी हमारा वास्ता पड़ेगा डिग्री के साथ तो हमने फौरन उसको कन्वर्ट करना होगा रेडियन में। ये बात हमने माइंड में रखनी है। तो ये इसकी ट्रांसफॉर्मेशन है जो हमें चाहिए होगी इस सवाल के अंदर। ये देख लें आप। तो यहाँ से एक बात तो तय हो गई कि हमारा जो x होगा वो होगा पाई ओवर सिक्स और जो डेल्टा x होगा वो होगा माइनस पाई ओवर वन एटी। ये हमारे पास दो चीज़ें हैं जो हमने सवाल में इस्तेमाल करनी है। अच्छा, अब जो फार्मूला है वो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि फार्मूला हम क्या लगाएंगे। फार्मूला ये है, ये है फार्मूला। अच्छा नाउ अच्छा इसका मतलब ये हुआ कि जो फंक्शन आपने डिफाइन किया हुआ है वो आप लिखेंगे। और इधर dx। अब जस्ट हमने वैल्यूज को पुट करना है। Cos of pi over 6 minus pi over 180 cos of pi over 6 plus minus sine pi over 6 minus pi over 180। वजह यह है कि x जो है वो पाई ओवर 6 है और डेल्टा x जो है वो है माइनस पाई ओवर 180। अब सिंप्लीफाई कर लें। कॉस, ये तो जाहिर सी बात है कि पाई ओवर 6 माइनस पाई ओवर 180 है। कॉस पाई ओवर 6 पे क्या होती है वैल्यू इसकी? रूट थ्री बाई टू होती है और इधर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये, तो इधर आएगा वन ओवर टू और ये हो जाएगा पाई ओवर 180 की वैल्यू क्या बनती है, यहाँ वैल्यू बनेगी point zero one seven four five three three. इसको सॉल्व कर लिया जाए, ये टोटल वैल्यू आती है point eight seven four eight आती है और ये बेसिकली आपने कॉस 29 डिग्री की वैल्यू निकाल ली। तो अगर निकाली जाए फ्रॉम कैलकुलेटर, अगर डायरेक्ट वैल्यू निकाली जाए तो कॉस 29 डिग्री की ये वैल्यू बनती है point eight seven four six two zero. तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो आंसर है वो बिल्कुल दुरुस्त है। तो इस लेसन में हमने ये सीखा कि अगर कोई एक्सप्रेशन न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन है या ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन है, वो अगर गिवन है तो हमें कोई न्यूमेरिकल वैल्यू चाहिए, तो हमने डिफरेंशियल्स के जो फार्मूले हैं वो यूज़ करके उनको किस तरह से कैलकुलेट करना है। Thank you.